नथिंग ने कुछ टेम पहले अपने फर्स्ट एवर एंड्रोइट स्मार्टफोन नथिंग फोन बन को लाउंच किया थो और इस स्मार्टफोन की काफी तगड़ी हाइप रही है इसमें मिड्रेंज स्पेसिफिकेशन फीचर तो हैं बट इसका वो जुगनूज वाला डिजाइन ग्लिफ इंटरफेस हैस कॉट अलोट ऑफ आईबॉल्स एंड थर्टी थ्री थाउजन रूपीज के आसपास स्मार्टफोन को इंडिया में जुलाई में लाउंच किया था अब यार सेंसेट्स लाउंच इसके सकसेसर या नथिंग के सेकेंड एवर्ड स्मार्टफोन के बारे में लीक्स आने शुरू हो गें और कुछ तैम पहले खबर आई थी कि नथिंग फोन वन लाइट लाउंच होने वाला है येस नथिंग फोन वन लाइट और एक सस्ती ओफरिंग हो आने वाली है रिपोर्टेडली नथिंग की तरफ से जिसमें और मोस्ट नथिंग फोन वन वाली स्पेक्स होंगी वैसा ही डिजाइन आपको मिलेगा बट इसमें ग्लिफ इंटरफेस नहीं होगा ऐसा है एक लीक आया थो और काफी लोग एकसाइटेट थे नथिंग फोन व में हमें मिलने वाले हैं आज की वीडियो में आपको ये सारी चीजे में बताने वाला हूं सो नौ विदॉर्ट विटीग नी फर्दर लेट्स गेट स्टार्टेड इस नथिंग फोन वन लाइट एक स्मार्टफोन लॉंच होने वाला है ऐसा एक एक स्क्लूजिव लीक आया थी फुल हडी प्लस एमोलेट डिस्प्लेए 120 हट्स रिफ्रेच रेट के साथ कोलकॉम स्नैप्डगें 778 जी प्लस प्रोसेसर ज्यादा बड़ी बैटरी 4500 नहीं यहाँ पे 5000 5000 इमेज की बैटरी होगी फास चार्जिंग थोड़ी सी कम 45 वोट के जगह यहाँ पे लिस गुलिफ इंटरफेस को छोड़ें जो नथिक फोन बन आपको ओफर कर रहा है वही आप क को टो एपको एलगिट ली ऑफर करने वाला था ऑश्या wi लाइट 25,000 चे कम प्राइस में इंडिया में लाउंच होना था इस रिपोर्ट की अगर हम माने विच इस अगें टू गुट तो बी ट्रू एज अज अफ नौ कंसीडरिंग दाट नथिंग ने अभी अपने फोन बन को लाउंच किया है और अगर ये लाइट लाउंच होता है मार्केट में तो यार एक काफी अच्छी ओफरिंग ये स्मार्टफोन हो सकता है for consumers but it can't be good business for the brand तीन महीने में एक ऐसा स्मार्टफोन लाउंच करना जिसमें बस glyph interface नहीं है बाकी almost same specs है features है तो यार नथिंग phone 1 की sales को बहुत तगड़े तरीके से nothing sabotage कर सकता है if it launches this nothing phone 1 light काल पे ने तभी immediately इस tweet को post किया है so that लोगों के दिमाग से ये वहम निकल जाए कि हाल फिलहाल ये light phone launch होने वाला है और अगर वो एक nothing का phone लेने की सोच रहे हैं तो वो nothing phone 1 को खरीद ले या तो ये reason हो सकता है या फिर वो चाहते हैं कि ये October तक जब तक nothing phone 1 light आता तब तक nothing phone 1 की sales खराब नहीं ये reason हो सकता है but I don't think कि smartphone इतनी जल्दी launch होगा nothing phone 1 light though on paper could be a very very good offering but मुझे लग रहे कि ये smartphone इतनी जल्दी launch नहीं हो सकता और अगर launch होगा तो nothing is not doing good business at all आपको वैसे कह लगता है कि यार अगर 25,000 रुपे में ये nothing phone 1 light launch हो जाए जिसमें सारी specs सेम है almost सारी specs सेम है बट वो गलिफ जो पीछे थे ना जगमगाते से वो सब कुछ LED lights वो आपको नहीं मिलेगा कौन सा फोन आप लोगे अगर आपको इन दोनों में से एक phone लेना होता nothing phone 1 या फिर nothing phone 1 light comment section में आप मेरे को बता सकते और दो the launch of the nothing phone 1 light is rather shady as of now what is definitely going to happen is the fact that nothing though tws launch करने वाला है काफी जल्दी वैस nothing के दो upcoming tws को मैंने various certification websites पे spot किया है इंडिया में भी nothing year one stick or probably nothing year two काफी जल्दी launch होने वाले है nothing ने वैसे अपने upcoming year two courties भी officially करना शुरू कर दिया है so अभी के लिए nothing के portfolio में एक year one तो है अब आने वाला है nothing year one stick nothing year two smartphone अगला कब launch होगा यह अभी के लिए it's just speculations speculations पे दुनिया नहीं जलती और दो यह sad news हो सकती है कि यार nothing phone one light अभी launch नहीं होने वाला but I feel sad news is still better than fake news आपको के लगता वैसे इसके बारे में comment section में बताओ मुझे और फिलहाल के लिए इतना ही अगर आपको actual true news true leaks रहिए तो यार subscribe कर लो एक और में को twitter पे भी आप follow कर सकते हो मिलती है फिर से एक और नहीं वीडियो में तिल देन खुछ रही आप रहिए फ़ते बोलते रहिए God bless you all आपीस जैहिन